सलाम नमस्ते स्रीकाल मैं हूं रजा और आप देख रहे हैं रजा ग्राफिक की इंटरनाशनल प्राइम प्राइम रिपोर्ट जिसके अंदर पूरी दुनिया की बड़ी-बड़ी खबर आसान और सिंपल भाष जल्दी-जल्दी मैं आपको बताने वारा हूं दोस्तों अब सा चाइना डराने वाले काम कर भी रहा है भारत के लिए खत्रा है अमरीका के लिए खत्रा के है ताईवान के खत्रा है जापा कई देशों के लिए चाइना इस वह बड़ा खत्रा बना हृए है । पिर दोस्तो ऐसे में चीन की नेवी की ताकत अमरीका पहले ही एकसेप्ट कर चुका है कि चीन की नेवी सबसे मजबूत है ऐसे में एडवांस लेवल पर जाकर चीन एक सूपर शिप बना रहा है जी हां उसका वी एफेक्स फुटेज आपको सामने रख रहा हूं जो चीन के द इंट्रेस्ट है उसने बड़ा बड़ा खुलासा किया है कि सूपर शिप बनाएगा चीन विवान वाहकपोत के कई गुना होगा शक्तिशाली दोस्तो एरक्राफ्ट करियर भी दिखता होगा हमला करने की इसके अंदर ताकत भी होगी और पूरी दुनिया में सबसे ज़्या maker करियर हमला नहीं करता लेकिन यह Iidmanirephant करियर की तरह तो है लेकिन इसमें एंती मिऑजाइल लगा हुआ है इसके अंदर रैडार सिस्टम लगा हुआ और यह हेलिकॉप्टर को Fighter returned को माहर गिराने के लिए भी ताकत रखता होगा इसके अंदर laser system प्वी रवार्environ करने के लिए machine gun भी तैनात होगी इसमें motor डागने के लिए machine भी तैनात होगी यानि आधुनिक लेवल पर जैसे Star War की हम जो film देखते हैं Hollywood की जो हम film देखते हैं उसमें आप Star War में अगर आपने समुंदरी कोई लडाकू विमान देखा होगा उस तरह का यह बनाने जा रहा है चीन जिससे अमरीका पहले सही सक्ते में आ गया है और चाइना जब कोई बात बताता है कि हम यह बनाने वाले हैं तो लगबग वो बना चुका होता है तब उसका एलान करता है तो अब यह अमरीका के लिए लाब से फैली थी तीन सीनियर साइंटिस्क जो उस लाब में काम कर रहे थे चीन की वहान में वह पहले संकरमित हुए थे और उनहीं से फिर धिर धिर यह वायरस फैला और चीन को यह बात पता है लेकिन जुटला रहा है लेकिन चीन के खिलाव अब सुबूत अमरीका की को विकास करकर खुद का दिखा दिया है मैं कोई किसी की तारीफ और किसी की बुराई नहीं कर रहा हूं पनौती की दुम बात ही नहीं कर रहा हूं हकीकत बता रहा हूं आपको कि सच्चाई यह है कि रिकॉर्ड बना लिया है चीन ने क्या रिकॉर्ड बनाया है एक ही मीजा सेटलाइट की जनसंख्या चीन की अंत्रिक्ष में वर्दी आ रही है सोचिए रिकॉर्ड तोड़ दिया इतिहास का रिकॉर्ड तोड़ दिया कि चीन पहला ऐसा देश है जिसने एक ही रॉकिट के अंदर एक टालिस सेटलाइट घुसा कर लॉंच कर दिया कि दोस्तों माइक्रोक्सॉफ्ट के करता धरता सीओ बिल गेट से चीन के राश्पती ने शीचिंग पिंग ने चीन में उलाकात करी है कि दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियां बड़ी बड़ी सियो अब चीन के आगे टाता थया करने के लिए तैयार है इसलिए अम्रीका के सीने में डर्द उट रहा है में अन्यान चूर्ण करता हम अक्राण बढ़ सुन करे लिए और हम अको हुआ में दो हर बहुत हैं आव्यों करे अ कि अिष्गा में हो स्यूंद करे लिए में दो तकी नन्यान दोस्तो एक खिछड़ी पकी है थोड़ा समझने में मुझे भी समय लग गया था लेकिन आपको भी समझाऊंगा चाइना पूरी दुनिया में एक ऐसा वहाई देश जो सबस्यादा चिप बनाता है सिम मोबाइल चिप ऐसे में अमरीका ने चीन की कई कंपनियों को बैंड किया हैं हम और प्रकात है थे चैना ने अमरीकी चिप बनाने वाली कंपनी मिक्रौन उस पर ल्टा पापंदी रखा थे दुड़ा तो हम भी लगाएंगे रही अब मिक्रौन पर मिक्रौन पर पापंदी लगी तो मिक्रौन को डंあ щоб्रना चाहिए था दरना चाहिए था खुद अमरीका की कंपनी चीन से जूता खाने के बाद भी चीन के पाले में है तो यह इतना बुरा की वक्त अमरीका का चुका है हिंदुस्तान की सबसे बड़ी फ्लॉप फिल्म आदीपुरुष दुनिया के सामने आई जिसने भगवान शीराम और हनुवान जी का मज़ाग करक दिया इसमें बहुत सारे विवाद हैं लेकिन जो सबसे बड़ा विवाद अंतर राष्टे है वो नेपाल वाला है नेपाल का कहना यह है कि माता सीता का जनम नेपाल के जनकपूर में हुआ और भारत में मैया सीता को भारत का दिखाया इस पर नेपाल बुरी तरह से बैन कर दिया जाएगा यह धंकी दी थी और इस धंकी को कुछी घंटे बाद नेपाल में इस फिल्म को बैन कर दिया गया एक प्रोपागंडा फिल्म का चारो तरफ से जूता खाना इस बात की दलील है कि नफरत के सौधागर का सौधा जादा लंबा नहीं चलेगा पाकिस् होते हो देखना चाहती है और आइएमफ उन्हीं के इशारे पर काम कर रहा है उदर नौर्वे के अंदर दुनिया भर के बड़े बड़े देशों ने देशों के अलग अलग देशों के विदेश मंतरी डेलिगेशन ने तालवान से मुलाकात करी नौर्वे में मज़दार ब बैंकिंग सिस्टम के तालवान के मिलिस्टर ने चीन के अंबैस्टर से मुलाकात करी है ताकि तालवान चीन की मदद से अपने अफगानिस्तान की बैंकिंग सिस्टम को खड़ा कर सके ये भारत के लिए एक बुरी खबर है दोस्तों आपको बता दूँ कि नौर्थ कोरिया लगातार, जो है rocket launch कर रहा है, satellite launch कर रहा है, जिससे जापान और South Korea जवरदस तरिखे से परशान है, अब पिछला एक उन्होंने स систем किया था, उसका एक बड़ा मल्भा, एक बड़ा हिस्सा North Korea के rocket का South Korea को मिल गया है, प्रूफ्र के अंदर लगी वी तस्वीर आपको नजर आ रही है अब इस से नॉर्थ कोरिया के खुफिया तन तरुसकी जाच पड़ताल करके रिवर्स इंजिरिंग करके साउथ कोरिया भी बहुत लंबा खेल खेल सकता है नौर्थ कोरिया की धंकी के बावजू साउथ कोरिया के पोर्ट पर अमरीका ने अपनी एक परमाणू संबरीन खतरनाक परमाणू बमो और मिजाईलों से घातक मिजाईलों से लेस करके साउथ कोरिया के पोर्ट पर भेज दिया है यही वाहिद अमरिका ऐसा है जो पूरे दूसरे अलाकों में जाकर अपने अलाके में महामला सही रखता है दूसरे के अलाके में जाकर वहाँ पर हिंसक माहौल बना देता है पर्सों मैंने आप बताया था कि नौ nella कोरिया ने दो और मेजाइल लांज़ करी है जो की जापान के इलाके में जाकर गिरी थी अब अमरीका ने नौर्थ कोरिया के मीजाइल प्रोग्राम पर और पाबंदी लगा दी है दोस्तो वहीं अमेरीका के टेकसास में जबरदस्त तुफान आया जिसमें लगबग तीन से चार लोगों की मौत हो गई है और यह आकड़े बढ़ने वाले हैं और सौ से जादा लोग बुरी तरसे घायल हैं हजार लोग इस वक्त बेगर हैं दोस्तो यह थी दुनिया भर की बड़ी बड़ी खबरें आसान सिंपल भाशा में वो भी जल्दी जल्दी बिना आपका समय खराब किये नीचे कॉमेंट कीजे चैनल को सब्सक्राइब कीजे मैं हूँ रजा और आप देख रहे हैं रजा ग्राफी जाहिल प्राफी जल्दी जल्दी बड़ी खराब कर दोस्तोंस